गाईज आजकर अगर आपने गोर किया हो तो अंतरास्टियों मुद्दों पर इंडिया का एक पर्मानेंट फॉर्मूला बन चुका है कि वोटिंग से बचो और चिल करो यहाँ गाईज इंडिया ने एक बार फिर से यूएन में इरान के खिलाफ या इरान के पक्ष में वोटिंग करने से मना कर दिया दरसल यूएन के यूमन राइट काउंसल में ये वोटिंग होनी थी कि इरान में जो ओरतों और बच्चों पर अत्याचार हो रहे हैं वो सही है या गलत तो कई देशों ने खास कर यूरोप और कश्चिम देशों ने इरान के खिलाफ वोट किया था वहीं चाइना और पाकिस्तान ने इरान के समर्थन में वोट किया था हालाकि फाइनल डिसीजन में जादतर वोट इरान के अगेंस्ट ही डाले गए थे लेकिन बावजूद इसके इंडिया ने एक बार फिर से अपनी चतूरता दिखाते हुए रशिया युक्रेन की तरह ही किसी के खिलाफ वोट नहीं किया जिसका फाइदा इंडिया को आगे जाकर इरान से कच्चे तेल को इंपोर्ट करने में होगा आपके हिसाब से इंडिया ने इरान के अगेंस्ट जोट ना डालकर सही किया या गलत कोमेंट सेक्चन में जरूर लिखेगा और ऐसी अमेजिंग इंफोर्मेटिव वीडियो के लिए एटू मोटिवेशन चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा इलते अगली वीडियो में